नमस्कार मैं हूँ आपके साथ आर्तिय सिंगा साथ और उप करते हैं खास खबरों किया रंग के हाथों धर दबोचा आपको बता दे कि निर्माण में 10 प्रतिशत राशी 67,000 रूपे बनती है जिसकी शिकायत सरपंच जितेंद्र मालविये ने लोकायुक्त पुलिस भोपाल से की थी जिस पर कारवाई करते हुए लोकायुक्त ने 20,000 की राशी रिश्वत लेते हुए इंजीनियर गोविंद अहिरवार को रंगे हाथों पकड़ाया है जिस पर भ्रष्टाचार अधिनियम के तहत अपराध पंजीबध कर कारवाई की गई जहां कारवाई लोकायुक्त पुल जविये ने बताया कि जनपत पंचायत के सभी सरपंच परेशान है बिना रिश्वत लिए इंजीनियर और अधिकारी काम करने को तयार नहीं है जिसे तंग आकर यहां कारवाई की गई है देखिए पूरी खबर मंडावर से होकम प्रजापती की रिपोर्ट इसे तीं-चार मुल्यंक काने में जाने तक दस परसेंट रासी सीदी सीदी कि रुपए आज 20 रुपए दिये सब तो कि रुपए लेज़ते हैं देने में तो काफी लाग रुपए सुपर दे दियोंगे को इनको सारा जब से लेक अब तक लेगन बिना पेसे के कामिन चलता हैं कि इन्होंने सुन्चाट रुपए मांगे थे आज 20 रुपए दिये हैं और इसवत शिकायत हमने सुम्मार के दिन बोली कि ती परेशान सब बहुत सारे सरपंच परेशान आज तीन-चार सरपंच के फोन आगा है मेरे पासमा करे यार सर उनको समझाओ यार मैंने भी कु परेशान चुनाओं लड़के पस्तर है यूं मालो कम ही दम ही कुछ है नहीं सेवा में लगे हुए हैं तो सेवा भी कर रहा हम लेकिन सेवा में माइनस में जा रहा है उल्टेम जेप के खर्च हो रहा है अभी तक उसके बावजद में इनको बिना कर दिनांग सोला पांचे उन्तवजाब चोबीस को सरकंच चिते नहीं वारे शिकायत की थी कि उसके पंचायत के मुल्यांकर के काम के लिए इंजीनियर वोभी नहीर वार दस प्रतिश्यक के माल से सरस्ट हजार रुपे की मांग कर रहा है और उनने 30,000 रुपे उन से लेने का बोला के काम के मुल्यांकर के लिए आज उनको जो इसने आवेत अपनी सिकायत की थी उसका सत्यापन कराया गया सत्यापन में आज इनको रिश्वत देते वो भी नहीर वार को रंगी हाथों पकड़ा गया कितने रुपे बीच हजार की रिश्वत लेते हैं कि अधिक्या कार्वाई हो रही है धारा साथ पिसी अपर रही हो रही है